गुड मोरिंग फ्रेंज ये वन्नेस्टे ब्रेकफास्ट टाइम का भीव दिखा रही हूँ ज्यादा काला चना को भीगो के में उबाल चुकी हूँ छनी में उसका पानी चान के रखी हूँ साइड में टोमाटो प्याज अद्रक लेसन का पेस्ट उसका रखी हूँ थोड़ा काला चना उबाले हुए चना को में सुखा रख लोंगी और ज्यादा में मसालेदार थोड़ा बनाऊंगी जैसे उसके साथ हम नमकिन मिक्सर या किकुमबर कच्चा प्याज इस तरह मिला के भी खा सकते हैं पर थोड़ा चटपटा बनाने के लिए बच्चे भी बोले नहीं तो मैं इसे उबाले हुए चना भी खा लेती हूं कला चना को नमक हल्दी मिला के मैं उबाली हूं पर पानी को छान के रखी हूं दो मीडियम साइज टमाटो को में थोड़ा जो तड़का दी हूं जीरा तड़का तेल के साथ जीरा तड़का और करीपता प्याज अध्रक ल टमाटो एक बड़ा था उसको भी चपपर में बारिक टुकड़े करके रखी हूं सबको मिलाना है और नमक हल्दी भी मिला रही हूं मैं जब एक आला चना उबाल के रखी थी उसके साथ भी नमक हल्दी मिलाई थी पर पानी चान ली है इसलिए ये मसाले को देखकर थोड़ का नमक हल्दी भी आड की हूं और मसाला जब अच्छे से भून जाएगा उसको मिला के फिर से मसाला की साथ भूनना है इस तरह मैं बना रही हूं ये आप लोग जानते हैं फिर भी मेरा तो ये जो काम है आप लोगों को दिखाना है इसलिए थोड़ा आप लोगों को दिख ये बहुत हेल्दी भी होता है आप लोग जानते हैं ब्रेकफास्ट में खाये तो हेल्थ के लिए भी ज्यादा अच्छा होता है मैं फिर से थोड़ा सा नमक आड़ की हूँ क्यूंकि मुझे लगा नमक कम पड़ सकता है मैं पानी को छान ली हूँ इसलिए नमक को बालांस की ह बाद में और थोड़ा सा पानी हापकप के करीबन मिला के मसाले को और ये काला चना को भून रही हूं ताकि सब अच्छे से काला चना के साथ मिल जाए सबजी ग्रेवी भाला नहीं बनाओंगी सुखा सुखा जैसा बनेगा इस तरह देखिए हो गया है ये तो बाल के रखी थी पर मसाले की साथ थोड़ा सा भून लेना है और देखिए ये बन ही गया है और आप चाहें तो उसका स्प्राउट्स भी बना के खा सकते हैं ये बहु थी उसके बाद जब हजमेंड अफिस चले गए इतना तेज बारिस हुआ था आप देखेंगे तो जान पाएंगे ये टिफिन को थोड़ा सा आप लोगों को दिखा दे रही हूं और चलिए अभी बारिस के तरफ चलते हैं कितना तेज बारिस में थोड़ा सा आबास भी अठे उसको थोड़ा बारिस के पानी में नहला दूँ और ये भी एक लकी बांबो और जो जो छोटा मोटा मेरे इंडोर में था सब को लाके मैं ये बारिस के पानी में रख रही हूं ताकि अच्छे से वो नहाले क्यूंकि वो तो हमेसा घर में रहते हैं हम स्प्रे करते है अच्छे से ले और दिल खुश कर ले और में भी इसी चकर में थोड़ा भी गयी और मुझे थोड़ा सर्दी लग गया पर खुशी मिली ये इतना ये बारिस में ये पौधों को थोड़ा पानी भी मिलना जो गमला उसको भी लाके रख रही हूं उसको रखना और फिर से लेके साप करके अंदर में जो जगा में लाई हूं फिर से रखना ये तो बहुत मुश्किल काम है क्योंकि बारिस में भीग के मैं ये सब की हूं इसलिए बाद का जो ब्लॉग में रेसिपी और क्या काम सूट नहीं कर पाई देखिए कितने सुन्दर से ना है और गमला यह जो पोधे के देखिए कितना पानी पानी कितने सुन्दर लग रहे थे मुझे तो बहुत अच्छा लगा बाद में जब थोड़ा सा बारिस कम हो गया मैं अंदर में लाके फिर से रखी हूं और इसी तरह यह ब्ल इसलिए मॉनिंग का थोड़ा रेसिपी में आप लोगों को दिख्याई हूं काला चना का रेसिपी और यह मॉन्नी प्लांट और बारिस का थोड़ा भीव भी आप लोगों को दिख्याई हूं आजकल तो हर जगा बारिस हो रहा है हम तो घर में जो प्लांट रखते हैं घर म जो काम था उसको में साइड करके ये काम को आप लोगों को दिखाई हूँ आसा करती हूँ ये भी आप लोगों को पसंद आया होगा हमेशा की तरह ब्लोग को लाइक जरूर करेंगे चैनल में नए है तो सस्क्राइब भी कर लेंगे फिर मिलूंगी नेक्स ब्लोग में ठैंक् झाल झाल झाल